ईवी कार्स के कंपटीशन में सभी कंपनीज एक से बढ़कर एक न्यू ईवी कार्स के मॉडल्स को लॉन्च कर रही हैं। टाटा ने भी रिसेंटली अपनी coupe type new EV car को लॉन्च किया था। कार दिखने में काफ़ी यूनिक और शानदार थी। कार का जो डिज़ाइन है वो इतना ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक लगता है कि शायद इस सेगमेंट में कोई और ईवी कार, खासकर लुक्स के मामले में तो टाटा को टक्कर नहीं दे पाएगी। लेकिन कुछ कंपनी सेम सेगमेंट में और भी अच्छे लुक्स और एडवांस फीचर्स ऑफर करती हैं। उन्हीं कंपनीज में से एक है रेनो, जो कि ईवी सेगमेंट में अभी एक न्यू कंपनी है। लेकिन इन लोगों ने स्टार्टिंग में ही ऐसी ईवी कार को डिज़ाइन किया है जिसका लुक भी एक स्पोर्ट्स कार जैसा ही है। इस कार का नाम है रेनो मिगेन e-tech, जो कि एक इलेक्ट्रिक कार है। कंपनी ने इसे C M F E V platform पर बनाया है। कार में सबसे अच्छी चीज़ लगती है वो है इस कार के लुक्स। कार फ्रंट और रियर दोनों ही साइड से काफ़ी अच्छी दिखाई देती है। कार का जो डिज़ाइन है वो इसे काफ़ी हैवी और एक मस्कुलर हैचबैक बना देता है। ये कार कहने के लिए तो एक हैचबैक है, पर फिर भी कार का साइज काफ़ी बड़ा है। कार के इंटीरियर में ओपन आर डिस्प्ले का यूज़ किया गया है, जिसमें एल शेप 12.3 इंचेस का इंस्ट्रूमेंट डिस्प्ले और 12 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम भी दिया गया है। कार के कैबिन में जो स्पेस है वो भी एक हैचबैक के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। इस कार को दो वेरिएंट्स में बनाया गया है, जिसमें फर्स्ट वेरिएंट में आपको 130 PS power और टॉप वेरिएंट में 218 PS power offer की गई है और टॉप वेरिएंट में 218 PS power offer की गई है। इस कार का जो टॉप वेरिएंट है वो 0 से 100 तक 7.4 सेकंड्स के अंदर ही जा सकता है। इस कार की टॉप स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर पर ही लॉक की गई है। रेनो की इस ईवी कार में एलजी कंपनी ने दो अलग-अलग बैटरी पैक्स को यूज़ किया है, जिसमें कि एक बैटरी पैक है 40 किलोवाट का लोअर वेरिएंट के लिए, जो कि हमें सिंगल चार्ज में 300 किलोमीटर तक की मैक्सिमम ड्राइविंग रेंज दे सकता है। और जो दूसरा बैटरी पैक है वो 60 किलोवाट का है टॉप वेरिएंट के लिए, जो कि सिंगल चार्ज में मैक्सिमम 417 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज दे सकता है। कार के दोनों ही वेरिएंट्स में सेम सिंगल मोटर को यूज़ किया गया है, पर कार्स की बैटरीज के अकॉर्डिंग ही मोटर्स को भी ट्यून किया गया है। इस कार के साथ आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी दिया गया है और साथ ही 7.4 किलोवाट का वॉल बॉक्स चार्जर भी आपको मिल जाता है, जिससे कार 8 आवर्स चार्ज होने के बाद 400 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज दे सकती है। तो कार के लुक्स और स्पेक्स से इतना तो कंफर्म है कि ये एक बजट ईवी कार्स की कैटेगरी में तो नहीं है, लेकिन अब भी एक प्रैक्टिकल ईवी कार 17 से 20 लैक्स के बीच में कॉस्ट करती है, जिसे एकदम से अफोर्ड कर पाना किसी के लिए भी काफ़ी डिफिकल्ट है।
तो सभी कंपनीज को अपना फोकस बजट ईवी कार्स की तरफ भी रखना चाहिए। पर फिलहाल के लिए आप लोग भी नीचे वाले सब्सक्राइब बटन पर फोकस रख सकते हैं। आपको बस नीचे वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है और आपका ये काम हो जाएगा। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में फिर किसी नए टॉपिक के साथ।